वो गाना नहीं आया था बड़ा फ़ेमस था केसरिया तेरा इश्क है पिया। वो केसरिया रंग में महाराष्ट्र की जनता रंग गई है चारों तरफ़ भगवाई भगवा लहरा रहा है।
नहीं ये आधा अधूरा लाइन नहीं चलेगा लाइन कंप्लीट करके चलिए फिर।
रंग जाऊँ जो मैं हाथ लगाऊँ वही हो गया है। योगी जी ने हाथ लगाया, मोदी जी ने हाथ लगाया।
महाराष्ट्र में थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा डाउन होते हुए, लेकिन अंतर इतना ज़्यादा है, तीन गुने से ज़्यादा का अंतर है महायुति महाविकास अघाड़ी के अंदर। बीजेपी 120 पर है, शिंदे सेना बावन पर है। फिर आपको बता दें चौवन, छप्पन सीटें थी अनडिवाइडेड शिवसेना की, बावन पर अकेले एकनाथ शिंदे। और यही आपको तकलीफ़ दिखाई दे रही होगी संजय राउत की बात में, जब उन्होंने कहा क्या पचास सीटें आ जाएँगी एकनाथ शिंदे की, तो सीटें आ रही हैं ऐसा दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये ये नतीजे उनके गले बिल्कुल नहीं उतर सकते कि वोटर ने असली शिवसेना एकनाथ शिंदे की सेना को मान लिया।
और सौरभ, दिक्कत यह भी थी कि लाड़की बहना योजना को शुरुआत में उन्होंने डिनाई किया, उसको सही नहीं माना, उसके बाद में अपने ही उन्होंने <clears throat> जो उन्होंने वादा किया तो उसमें अपने मैनिफेस्टो में वो लेकर आए। तो शुरुआत में उसके डिनाइल मोड में जो रहे लाड़की बहना योजना के असर के, वो यहाँ पर साफ़ दिख रहा है। अभी भी उनका एटीट्यूड यही था कि हाँ लाड़की बहना योजना कुछ कोई खास असर नहीं डाल रही है, जबकि वो डिनाइल मोड में है। यहाँ पर आप देखिए कि लाड़की बहना योजना का असर सीधे सीधे तौर पर दिख रहा है। जो महिला वोटर टर्नआउट बढ़ा था वो कहीं ना कहीं वो वोट परसेंटेज बीजेपी के लिए, क्योंकि विधानसभा छोटी
बिल्कुल
उसमें
होती है तो वहां पर उसने एक मेजर रोल गेम चेंजर साबित किया है।
चार परसेंट तो सीधा बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा था।
जी, उसमें उसमें कांग्रेस जो है शुरू से बहुत कंफ्यूज नजर आई इस लाडली बहन योजना को लेकर।
सचिन जी
शुरू में तो उन्होंने विरोध किया इस योजना का, कहा कि पैसे कहाँ से आएंगे, छियालीस हजार करोड़ का बोझा है, बाकी एम्प्लॉयज के पगार रुक गए और ये योजना जो है फ्लॉप जाएगी, विरोध किया। जब उन्हें बाद में पता चला कि योजना कारगर साबित हो रही है और उसका इंपैक्ट दिखाई दे रहा है, तो कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में महालक्ष्मी उसको योजना नाम से लॉन्च किया
तो अपने
बिल्कुल बिल्कुल
और फिर तीन हजार रुपए देने की बात कही, तो जिसको बीजेपी ने पलटा दिया कि देखो पहले तो ये विरोध कर रहे थे और फिर उसको तेलंगाना और कर्नाटक के उदाहरण देकर उन पर पलटा दिया, तो वो मुद्दा नहीं चला।
चलिए कुछ डेटा भी पलट रहा है यहां पर। महाविकास अघाड़ी अब 50-55 पे था, अब वो तिहत्तर सीटों पर लीड लेने में कामयाब हो रहा है। वहीं महायुति की लीड जो है 223 से घटकर अभी 211 पे आ गई है, लेकिन फिर भी इतनी लीड बहुत क्लियर कट है कि सरकार महायुति की बन रही है।
ऑल टुगेदर चलिए
इसमें बहुत ज्यादा कुछ चेंज आ जाएगा ऐसा लगता नहीं है।
पीनाज, देखिए ये जो अभी टैली दिख रही है वो ये दिखा रहा है कि बीजेपी महायुति ने मल्टी प्रॉन्ग्ड स्ट्रैटेजी अपनाई इन इलेक्शंस में। कोई ये कहे कि सिर्फ बटेंगे तो कटेंगे, कोई ये कहे कि लाडली बहना वाला जो फॉर्मूला है वो चल पड़ा।
आरती जी ये कह सकते हैं कि संघ को पहले नाराज कर दिया, फिर जाकर मना लिया, फिर जहां जहां अलायंस में कोशिशें हो सकती थी वहां अलायंस कर लिया।
जी बिल्कुल अलायंस,
मनोज जरांगे पाटिल को मनाने के लिए एकनाथ शिंदे को आपने काम पे लगा दिया, वो काम कर गया।
बिल्कुल।
इसके अलावा ये जो बटेंगे कटेंगे का नारा, ये एक रीइंफोर्समेंट की तरह था क्या पूरी महायुति के लिए?
देखिए वही इन्होंने बहुत ही केयरफुली स्ट्रेटेजाइज किया कि को जो जहाँ पे मुस्लिम डोमिनेंस थी वहाँ पे बटेंगे तो कटेंगे वाला फॉर्मूला चला, जहाँ पे इनको महिलाओं की ज़रूरत थी, महिला वोट की, वहाँ पे उन्होंने वो वाला फॉर्मूला अपनाया।
जी
तो ये दिखाता है कि बीजेपी के अंदर अभी भी जो पार्लियामेंट्री इलेक्शंस में जो हमने देखा कि एक डिक्लाइन में जा रहे थे, एक री इमरजेंस, रीसर्जेंस हम देख रहे हैं।
जी, लेकिन कांग्रेस ने अपने आप को रीइन्वेंट नहीं किया।
मैं एक बार रीजन वाइज बता देते हैं एक बार जरा आंकड़ा। साठ सीटों का रुझान आ चुका है विदर्भ में। जनता क्या कहती है वो आपके सामने नतीजे, वो रुझान। उनतालीस सीट पर महायुति आगे चल रही है। विदर्भ जहां पर थी महायुति कमजोर, वहां पर उन्होंने महाविकास अघाड़ी की गाड़ी को पीछे ढकेल दिया है। इक्कीस सीटों पर महाविकास अघाड़ी आगे चल रही है। नॉर्थ महाराष्ट्र की बात कर ले, जहां पहले से उत्तर महाराष्ट्र बीजेपी के लिए एक मजबूत इलाका, यहां पर स्थिति आप देखें छत्तीस सीटों का रुझान क्या कहता है, बीजेपी 26 सीटों पर लीड, महाविकास अघाड़ी 10 सीटों पर लीड बनाती हुई दिखाई दे रही है। अब अगली तस्वीर, अगला रीजन आपके सामने उत्तर महाराष्ट्र में, उत्तर महाराष्ट्र के बाद पश्चिम महाराष्ट्र, जहां से बारामती आता है, जहां औरंगाबाद आता है, वहां पर महायुति की स्थिति क्या, बीजेपी का भगवा यहां पर लहरा रहा है, महायुति के साथ जनता का भरोसा ज्यादा, अदर्स के खाते में चार। वहीं अगर महाविकास अघाड़ी की बात करें, सात सीट, मात्र सात सीट, इतने बड़े रीजन में महाविकास अघाड़ी के पास केवल सात सीटों में रुझान। अब आप देखिए ठाणे कोंकण का बेल्ट, बयालीस सीटों का रुझान क्या कहता है, महायुति आगे चौंतीस सीटों पर, महाविकास अघाड़ी आठ सीटों पर इस रुझान में दिखाई दे रही है। हालांकि यहाँ पे कोई बहुत बड़ा अनएक्सपेक्टेड आप ये कहें कि कुछ हो गया, ये नहीं कहा जा सकता, लेकिन जब बात मराठवाड़ा, विदर्भ और पश्चिमी महाराष्ट्र की आती है तो यहाँ पर पासा बहुत तेजी से पलटा है। अड़तालीस सीटों का क्षेत्र मराठवाड़ा क्या कहता है, आप देखिए मराठा का आरक्षण को लेकर यह आंदोलन, किसानों की नाराजगी, वो तमाम फैक्टर्स यहाँ पर मराठवाड़ा में काम करते हुए नजर नहीं आ रहे हैं। अगर यही रुझान है जो नतीजों में तब्दील हो रहे हैं, सचिन, ये साफ कहा जा सकता है महायुति अड़तीस सीट पर लीड करते हुए, महाविकास अघाड़ी नौ।
जी देखिए, मराठवाड़ा, विदर्भ और उत्तर महाराष्ट्र में राहुल गांधी ने कार्ड खेला था सोयाबीन का और सात हजार दाम देने की बात कही थी।
एक बार एक बार सचिन मैं मुंबई की भी बात बता देती हूँ, फिर आप इन टोटल आप पिक्चर रखिएगा सामने। मुंबई की सीट क्या कहती है, मुंबई की छत्तीस सीट, यहाँ पर बीजेपी का जलवा कायम है, यहाँ पर एकनाथ शिंदे का जलवा कायम है, सत्ताईस सीट पर वो आगे, और वहीं महाविकास अघाड़ी नौ सीटों पर। जी सचिन।
जी देखिए, राहुल गांधी ने जब उनको पता चला कि अब ये ट्रम्प कार्ड जो है लाडली बहना चल रहा चल रहा है और हमारी महालक्ष्मी योजना नहीं चलेगी, तो आखिरी के चुनावी जो रैलियां हुई थी राहुल गांधी की, उन्होंने एक नया दाव खेला था कांग्रेस ने कि सात हजार रुपया सोयाबीन को हम दाम देंगे।
जी।
उनको लगा कि ये मराठवाड़ा में काम आएगा, उत्तर महाराष्ट्र में काम आएगा, क्योंकि और विदर्भ में काम आएगा सोयाबीन का मुद्दा, लेकिन वो मुद्दा नहीं चला, यानी कि किसानों का मुद्दा जो है वो नहीं चला। उन्होंने फिर कास्ट का कार्ड खेला और संविधान का कार्ड खेला। हमने देखा कि हर सभा में वो संविधान लेकर आते थे और जातिगत जनगणना की बात की, लेकिन वहां पर भी बीजेपी ने चाहे आदिवासी हो, दलित हो या फिर कुनबी हो और मराठा हो, इनका ऐसा एक कॉम्बिनेशन किया।
जाहिर है चाहे सरकार का काम या उनकी योजनाएं जो थी उसका पेनिट्रेशन इतना अच्छा था कि वो चुनाव में विपक्ष के किसी भी कार्ड पर वो भारी पड़ा है।
जी
आप वो नतीजों में साफ देख रहे हैं, सवा दो सौ पर महायुति आपको दिखाई दे रही है, 224 पर, अट्ठावन पर केवल महाविकास आघाड़ी आपको, ये ऐसे ही आपको अट्ठावन, साठ, पैंसठ, कभी कभी सत्तर, इस फिगर को टच करता हुआ दिखाई देता है।
और इसमें बहुत ज्यादा चेंजेस आए ऐसा सौरभ लग नहीं रहा है, क्योंकि आप देखिए आठ बजे से काउंटिंग जो है वो शुरू हुई थी और ग्यारह बजने को आ गए, तीन घंटे हो गए हैं, तो
तीन घंटे हो चुके हैं जी।
नहीं नहीं, अब आप बिल्कुल नहीं है, एक आध दो चार नंबर आगे पीछे हो जाएगा, बाकी इसके अलावा बड़ा बदलाव नहीं होना है।
बहुत ज्यादा ड्रास्टिक चेंज आएगा ऐसा लगता नहीं है। लेकिन कांग्रेस ने खुद को देवेंद्र रीइन्वेंट नहीं किया। आप वही पुराने लोकसभा के रटे रटाए भाषण, वही मुद्दे, वही संविधान की कॉपी लेकर आगे बढ़ रहे हैं, जबकि बीजेपी ने अपना पूरा जो कहते हैं ना गेम के लिए पिच ही बदल डाली।
ये अच्छा,
बिल्कुल, और कांग्रेस पार्टी के नेता भी इस बात को कहते हैं कि आखिर हम लोग चुनाव लड़ते क्यों नहीं है, हमें समझ में नहीं आता। जब हमारा काम ही यही है पॉलिटिक्स, तो फिर हम लोग क्यों नहीं लड़ते हैं? सामने बीजेपी जैसी पार्टी, बीजेपी जो कि ट्वेंटी फोर सेवन चुनाव लड़ती है। आप सोचें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये सोचना कि किरण रिजिजू जो कि बौद्ध कम्युनिटी के आते हैं, दलित बौद्धों का नुकसान हुआ था लोकसभा चुनाव में, तो दिल्ली से महाराष्ट्र उनको भेजना और इतने सारे उनके कार्यक्रम कराना, छोटे छोटे पॉकेट्स में कार्यक्रम कराना है।